हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे चैनल में तो दोस्तो आज हम आपको बताने वाले हैं मध्य परदेश राज के सीवनी जिला के बारे में तो दोस्तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी वीडियो देखने के लिए नीचे दिये हुए रेट कलर की बटन को दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा और दोस्तो अगर आप अपने जिला के बारे में जाना चाते हैं तो भी अमें नीचे कोमेंट करकर जरूर बताएगा तो सिवनी जिला यह जिला भारत देश के मध्य परदेश राज में इस्तीत मध्य परदेश के 52 जिलों में से एक सिवनी जिला के नाम से जाना जाता है यह जिला मद्य पर्देश राज के दच्चिर से पूरो जिशा की ओर बसा हुआ है जिस वज़ा से इस जिले की दच्चिर की सीमा महराष्ट राज से मिलती है इस जिले का हेट कौटर ओपिस सीवनी सहर में मौजूद है और सीवनी जिला जबलपूर मंडल के अंतरगत आता है पोडोसी जिला के बारे में बात करें तो सीवनी जिला के कुल छे पोडोसी जिला है जिनके नाम इस परकार है मंडला जिला, जबलपूर जिला, नागपूर जिला, नर्सिंग पूर जिला और चिंदवाडा जिला है सिवनी जिला में याठ तैसिल, एक लोगसभा, चार विधानसभा, अनिस पुलिस इस्टेशन, दो सो डाक घर, एक अस्पताल, एक नगरपाली का परिसद, दो नगरपाली का 644 ग्राम पंचायते, छे सहर और 1587 गाओं में बटा हुआ है चतरफल की बात करे तो मध्य परदेश के सिवनी जिले का कुल चतरफल 8758 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और आबादी की बात करे तो वर्ष 2011 के जनगर्णा की अनुसार सिवनी जिला की कुल अबादी 13,89,000 है जिसमें की पुरुस की कुल अबादी 6,99,000 और महिला की कुल अबादी 6,83,000 है सिवनी जिले का ओसत लिंगन पात 9,88 के करीब है यानि की यहाँ पर 1000 पुरुस पर 9,82 महिला है इस जिला में हिंदु धर्म की अबादी 89,000 तथा मुस्लिम धर्म की अबादी 20,000 पर तिसाथ है सिवनी जिले के मुख नदी का नाम वेन गंगा नदी है वेन गंगा नदी के किनारे पर बसा यह जिला मध्य पर देश की राधानी भोपाल से महज 350 किलो मीटर तथा देश की राधाने दिल्ली से लगभग 950 किलो मीटर की दूरी पर बसा हुआ है सडक रास्ते की बात करें तो इस जिला में कई एश से छोटे बड़े सडक हैं जिसके माध्यम से यहां के लोग दूसरे सहरों में पहुँच सकते हैं इस जिला के माध्यम से नेशनल हाईवे संक्या साथ और नेशनल हाईवे संक्या 26 गुजरती है जो आगे चल कर मध्य पर देश के बड़े बड़े जिलों के साथ जूरती है यह जिला बस के माधियम से अबी पोडोसी जिला और जिला के छोटे बड़े गाउं तक भी बस से वा मोईया परदान कराती है रेलबे स्टेशन की बात करें तो सीवनी जिला के मुख रेलबे स्टेशन का नाम सीवनी रेलबे स्टेशन है जानकारी के लिए आपको बता दू कि सीवनी जिला में कुल तेरा रेलबे स्टेशन है सिच्छा की बात करें तो इस जिला में कहें से छोटे वड़े स्कूल वा कॉलेज हैं जिसके माध्यम से यहां के बच्चे अच्छी तरों से सिच्छा प्राप्त कर सकते हैं इस जिले की साच्छा दर 72 परतिसत है यानि की यहां पर 72 परतिसत लोग पढ़े लिखे हैं जिसमें की पुरूस वा महिला दोनों सामिल है इस जिले के कुछ महत्तोपूर्ण स्कूल वा कॉलेज के नामी प्रकार हैं नेता जी सुबास, गौर्मेंट महिला कालेज, गौर्मेंट पीजी कालेज, जन्ता इंटर कालेज, महर्सी इंटर कालेज, गौर्मेंट पीजी कालेज, सौमे विवेका नंद कालेज ये सभी कॉलेज सिवनी जिला में मौजूद है जो आसपास के बच्चों को अच्छी तरह से सिच्छा मोईया परदान कराते हैं प्रेटन इस्तल की बात करे तो सिवनी जिला खुबसूरती के खजानों से पूरी तरह से भरपूर वा मसहूर है यहां के खुबसूरत अस्तल में सुमार, बर्दमान स्वामी मंदिर, सिवगाट, पतिया हाउस, संजे सरवर ले ये सभी यहां के टूरिस पहले से दोस्तों सिवनी जिला के बारे में आपकी क्या राय है हमें नीचे कॉमेंट करकर जरूर बताएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ सेर कर दीजिएगा और अभी तक आपने हमारे चनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो और भी वीडियो देखने के लिए नीचे दिये हुए रेड कलर के बटन को दबा कर हमारे चनल को सबस्क्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो पूरा देखने के लिए दिल से धन्यवाद